सब्सक्राइब करें वॉइस ऑफ पानीपत चैनल को, पास के बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको मिल सके हर अपडेट सबसे पहले।
नमस्कार, मैं हूं कुलवन्त सिंह और आप देख रहे हैं वायस ऑफ पानीपत। हार्ट की दिक्कत जो है आजकल कॉमन हो गई है, हर किसी में हार्ट फेल की जो दिक्कतें हैं आप देख ही रहे हैं। कैसे हार्ट फेल होता है, प्रारंभिक उसमें क्या करना चाहिए, इसी को लेकर हम लोग हैदराबादी हॉस्पिटल में पहुंचे हैं। पानीपत में एक सबसे बड़ी आधुनिक कैथ लैब यहाँ पर खुली है और उनको डील कर रहे हैं डॉक्टर सुनील। मेरे साथ डॉक्टर सुनील हैं, उन्हीं से बातचीत करते हैं। डॉक्टर साहब, पहला सवाल तो मेरा ये है कि हार्ट फेल क्यों होता है, किस तरह की बीमारी है और शुरुआती तौर पर उसको कैसे कंट्रोल कर सकते हैं?
हार्ट अटैक होता है जो हार्ट की नाड़ी जो उसमें जहाँ तो ब्लड फ्लो कम हो जाता है, जहाँ बिल्कुल बंद हो जाता है, वो होता है हार्ट अटैक। पहले हार्ट अटैक होता है, हार्ट अटैक में छाती में दर्द होता है, भारीपन आता है, बाजू में जाता है, जबाड़े में जाता है, लेफ्ट उसमें आर्म में भी जा सकता है, और ऐसे कंस्ट्रिक्टिंग पेन होता है, ऐसे पसीना वगैरह आता है, उल्टी वगैरह आती है, ये होता है हार्ट अटैक। ये ज़्यादातर उन लोगों को होता है जो डायबिटीज़ है जिनको, जहाँ जिनको ब्लड प्रेशर कंट्रोल ही नहीं है, जहाँ जो स्मोक करते हैं, जैसे कोई बीड़ी स्मोक करता है, कोई हुक्का करता है, या कोई सिगरेट करता है, स्मोकिंग है, जहाँ जो सैर वैर नहीं करता है, ठीक है, जहाँ जिसका पेट बड़ा हुआ है, जहाँ जिसको स्ट्रेस बहुत रहती है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है लाइफ में, तो इन तरह के लोगों को जनरली, जहाँ जिसकी फैमिली हिस्ट्री है, फैमिली हिस्ट्री में ब्रदर सिस्टर को या फादर को अर्ली एज में हार्ट अटैक हुआ हुआ है, तो इन लोगों को जनरली चांसेस रहते हैं हार्ट अटैक होने के। और जिनका पेट बड़ा हुआ है, छाती ठीक है, सेंट्रल ओबेसिटी बोलते हैं, उनको भी हार्ट अटैक के चांसेस रहते हैं। जो हार्ट फेलियर होता है, वो हार्ट फेलियर एक ऐसी चीज़ है, कई रीज़न से हो जाता है। कैसे सांस चढ़ना होता है हार्ट फेलियर, सांस छाती में पानी भर जाता है, ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है, छाती में पानी भर जाता है, उसमें हम इंजेक्शन वैक्शन लगाते हैं, उससे जनरली ठीक हो जाता है। नहीं तो कई बार बाद में डिवाइस वगैरह लगानी पड़ती है, इको वगैरह करते हैं। हार्ट अटैक बहुत बड़ी इमरजेंसी है। ये आजकल तीस साल से कम लोगों को में भी पाने, पाया जाने लग गया है, क्योंकि स्ट्रेस बहुत ज़्यादा है। इसके लिए मैं कहूँगा कि लोगों को ग्रीन लीफी वेजिटेबल फ्रूट्स ज़्यादा खाने चाहिए और बीड़ी, सिगरेट, तंबाकू, जर्दा, हुक्का, इससे दूर रहना चाहिए।
डॉक्टर साहब, एक सवाल यहाँ है कि मैं अपने पे लेता हूँ बात, मैं शहर से दूर हूँ, कुछ ऐसी जगह फंसा हुआ हूँ कि हॉस्पिटल मेरे से एक घंटे या दो घंटे की दूरी पर है। ऐसे में मेरे को जैसे आप बता रहे हैं कि हार्ट अटैक आने की संभावना जैसे जता रहे हैं, पड़ोस वाले को भी पता लग जाता है, ऐसे में इमीडिएट क्या करना चाहिए?
तो इमीडिएटली तो आदमी को एक एस्प्रिन की गोली लेनी चाहिए, 325 मिलीग्राम। एक आती बेबी एस्प्रिन पचहत्तर मिलीग्राम, सौ मिलीग्राम, वो नहीं, बड़ी एस्प्रिन की गोली, डिस्प्रिन की गोली 650 मिलीग्राम की भी आती है, उसको आधा तोड़ के 325 बन जाता है, एक तो वो लेनी चाहिए। दूसरा उसको क्लेविक्स करके दवाई आती है या क्लोपिलेट करके, वो 300 मिलीग्राम लेनी चाहिए। और दो तो खून पतला करने वाली, एक कोलेस्ट्रॉल कम करने वाली दवाई आती है अटोरवास्टैटिन या रसूवास्टैटिन के नाम से, ये 40 मिलीग्राम से 80 मिलीग्राम तक लेनी चाहिए। और यदि ये तब भी उसका ठीक नहीं होता तो एक या दो टेबलेट सॉर्बिट्रेट की वो चूस सकता है यदि उसका बीपी ठीक है, और फिर उसको इमीडिएटली अस्पताल में आना चाहिए यदि इससे ठीक नहीं हो रहा है।
तो सर, शुरुआती लक्षण क्या है अटैक के? आ, किसी को पता ही नहीं कि अटैक की बीमारी है, उसे फर्स्ट अटैक आता है, उसको क्या मतलब कैसे पता चलेगा?
लक्षण तो यही है, छाती में हैवीपन होता है, सेंटर में होता है, कई बार बाजू में जाता है, स्वेटिंग पसीना आता है, और ऐसे मरीज करता है, ऐसे दर्द हो रहा है, ऐसे जबाड़े तक जाता है, दांतों तक, निचले दांतों तक जाता है, तो उससे पता लग जाता है कि ये हार्ट अटैक है। हाँ, डायबिटीज़ हैं जो डायबिटिक पेशेंट्स में साइलेंट होता है, उसमें पता नहीं लगता, उसमें पसीना घबराहट तरेली आती है। यदि उसकी शुगर ठीक है उस टाइम, उस टाइम डायबिटीज़ को ईसीजी करवानी चाहिए, उससे पता लग जाएगा कि उसको हार्ट अटैक है।
तो आमतौर पर आप बता रहे जैसे तीस साल के नीचे वालों को भी अटैक की ये बीमारी होने लगी है, तो आप इसको स्ट्रेस मानते हो कुछ और भी चीज़?
मैं इसको स्ट्रेस और लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन की ज़रूरत कहूँगा, क्योंकि जो तीस साल से भी है उसको स्ट्रेस तो है ही है, एक वो सैर वैर नहीं कर रहा है, ठीक है, और वो बीड़ी सिगरेट तम्बाकू जर्दा हुक्का पी रहा है, और उसमें फैमिली हिस्ट्री है, फैमिली हिस्ट्री भी है कि उसके ब्रदर सिस्टर मदर फादर को हार्ट अटैक हो चुका है पहले, तो ये एक रीजंस के कारण उसको तीस साल से भी नीचे हार्ट अटैक हो रहा है।
अभी आपके बारे में बात की जाए, हैदराबादी हॉस्पिटल में आप सेवाएं दे रहे हैं, इससे पहले कहाँ कहाँ आपने सेवाएं अपने दी हैं और अभी कैथ लैब जो पानीपत में खुली है उसके बारे में थोड़ा सा दर्शकों को बताएं।
ठीक है, मैंने एमबीबीएस किया है शिमला से, फिर मैंने एमडी किया है डीएमसी मेडिकल कॉलेज से, वो फर्स्ट बैच था आउटसाइडर्स के लिए, वो, वो एमडी में फर्स्ट आया था एंट्रेंस में, तो वो एमडी किया है डीएमसी एंड एच लुधियाना से। फिर मैंने वहाँ से सीनियर रेजिडेंसी किया है, फिर मैंने senior residency in internal medicine तीन साल की गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज चंडीगढ़ से किया है। फिर मैंने यहाँ पे एनएफएल में था, टाउनशिप में स्पेशलिस्ट मेडिसिन, जो बाद में डिप्टी सीएमओ प्रमोट हुआ था एनएफएल में, मैंने वहाँ पे ऑलमोस्ट पाँच साल काम किया है। फिर मैंने डीएनबी कार्डियोलॉजी किया है, डॉक्टर पुरुषोत्तम के का लाल वो मेट्रो हॉस्पिटल है, वहाँ से किया है। फिर ये उसके बाद मैं डीएनबी की ट्रेनिंग ये, ये मैंने वहाँ से लिया है, जो है लुधियाना वो चंड दिल्ली में, नोएडा में डॉक्टर पुरुषोत्तम के हॉस्पिटल में, मेट्रो हॉस्पिटल में, अंडर डॉक्टर एस सी मनचंदा जो एम्स के रिटायर्ड हेड हैं कार्डियोलॉजी के, आजकल सर गंगाराम हॉस्पिटल में सर अपनी सेवाएं दे रहे हैं। फिर मैंने उसके बाद अपोलो हॉस्पिटल ज्वाइन किया था इन्हीं टीम के साथ, डॉक्टर Balbir Singh, डॉक्टर Kasliwal, डॉक्टर Naresh Sarin team के साथ। फिर मैंने ये, मैं सऊदी अरेबिया में रहा हूँ पाँच साल एज स्पेशलिस्ट कार्डियोलॉजी। वहाँ पे भी मैं इको, टीएमटी, एंजियोग्राफी, एंजियोप्लास्टी करता रहा हूँ। सऊदी अरेबिया में बहुत बड़ा अस्पताल था, 900 बेडेड। फिर मैंने दो साल, ऑलमोस्ट दो साल डॉक्टर बलबीर सिंह के साथ इलेक्ट्रोफिजियोलॉजी, पेसिंग और स्टेंटिंग वगैरह में काम किया, इंटरवेंशन में काम किया। अभी मैं पिछले ऑलमोस्ट वन ईयर से इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंटली काम कर रहा था सुखदा हॉस्पिटल हिसार में। और हमारे पास जो मशीन है ये बहुत अच्छी मशीन है, ये एलेंजर की मशीन है। और मैंने अभी तक इसमें दो लोग जिनको हार्ट अटैक हुआ था उसमें स्टेंट डाला है, भगवान की कृपा से दोनों ठीक गए हैं। और मैंने ऑलमोस्ट आठ प्रोसीजर कर दिए हैं ऑलमोस्ट। मैंने अभी प्रोसीजर, कई तो प्रोसीजर डिस्टल रेडियल से किए हैं, कई प्रोसीजर रेडियल आर्टरी से किए हैं, एक प्रोसीजर मैंने फिमोरल किया है, बाकी सारे रेडियल और डिस्टल रेडियल किए हैं और बड़े अच्छे रिजल्ट हैं। जो फिमोरल भी किया है उसमें भी कोई हिमेटोमा नहीं बना है, पेशेंट खुश हो गए ही गए हैं।
दोनों में क्या फ़र्क है जी, इसके और नीचे वाले में क्या फ़र्क है?
नीचे वाला में फ़र्क ये है कि वो मरीज के लिए, मरीज के लिए इतना बेनिफिट नहीं है नीचे वाला करने से। मरीज को लेटना पड़ता है, उसकी छः घंटे बैक दुखती रहती है, टांग सीधी रहती है, और कई बार यहाँ पे कॉम्प्लिकेशंस हो जाती हैं, हिमेटोमा बन जाता है, कई बार ब्लड लगाना पड़ता है, कई बार इन्फेक्शन हो जाता है, सूडो एन्यूरिज्म बन जाता है। जो रेडियल है इसमें कोई भी जनरली कॉम्प्लिकेशन नहीं होती, थोड़ी सी स्वेलिंग हो जाती है। डिस्टल रेडियल तो लोग एक परसेंट से भी कम इंडिया में कर रहे हैं, ये बड़ा अच्छा मेथड है। इसमें मैंने स्वेलिंग किसी के में भी नहीं देखी है। तो हम लोग रेडियल और डिस्टल रेडियल ही प्रेफर कर रहे हैं। और मैं चाहूँगा जो एमडी मेडिसिन डॉक्टर्स हैं जो इंजेक्शन दे के मरीज़ का इलाज कर रहे हैं, वो अब ये चौबीस घंटे उपलब्ध है, मोस्टली उपलब्ध रहेगी अनटिल अनलेस मैं छुट्टी पे हूँ या किसी ऑटो डॉक्टर को अरेंज करेंगे, बट ये चौबीस घंटे रहेगी। इंजेक्शन देने से पहले एक बार बात कर लें, इंजेक्शन का बहुत ज़्यादा नुकसान है। पेशेंट की लाइफ सेव करने के लिए जो प्राइमरी पीटीसीए है बहुत बहुत ज़रूरी है, तो लोग इसको समझें और अच्छे से अच्छा अपना इलाज कराएं।
पहले डॉक्टर साहब इलाज कराने के लिए दिल्ली जाना पड़ता था मरीज को, क्या लगता है अभी मतलब हैदराबादी में ये मशीन जो आई है, कैथ लैब बनी है, तो इलाज आसान और सस्ता, इस तरह की कुछ सुविधाएं हैं?
आप, आपको मेरे से बात करके लगता नहीं है कि ये आसान होगा।
रास्ते में जाते जाते मरीज आधे से ज़्यादा मर जाएंगे, मेरे को जो पता है। मरीज को इमीडिएटली इलाज चाहिए होता है। ये हार्ट अटैक है, ये कुछ और नहीं है कि वैसे ही कंसल्टेशन के लिए जा रहा है, कोई वाल्व रिप्लेस करने के लिए जा रहा है, कोई सर्जरी करवाने जा रहा है। ये हार्ट अटैक में आपको वहीं पे अपने सिटी में ही इलाज कराना चाहिए। तभी तो सारे सिटीज़ में सब जगह कैथ लैब लग रही हैं और हैदराबादी में तो हम चैरिटेबल रेट्स पे कर रहे हैं और अच्छा काम ही करेंगे। वो ही इसमें साथ में ही उसको करने के बाद मैं सीडी वगैरह दे देता हूँ। सीडी में सारा रिकॉर्डेड होता है, वो दुनिया में किसी भी बेस्ट कार्डियोलॉजिस्ट को दिखा सकता है। तो इस हिसाब से मेरे को लगता है ये यहाँ पे बेनिफिट बहुत ज़्यादा है।
अमूमन क्योंकि गरीब जनता भी जुड़ी हुई है साथ में, आ, थोड़ा सा ये बताइए कि कितने तक का स्टड जो है, कितने तक?
देखो, अभी हमने यहाँ पे एंजियोग्राफी के नौ हज़ार रुपया रखा है और जो स्टेंट है, यदि हम एक उसका rate eighty five thousand plus cost of the stent है, ठीक है, ये ऑलमोस्ट सबसे कम है। और मैं चाहूँगा आयुष्मान भारत के केसेस भी हम लोग करें जो पैनल पे अभी नहीं है, और भी हम केसेस करें जो कोई पैनल वाले हैं, हमारे पास अभी पैनल नहीं है, जो गरीब जनता है उसके तो हम करेंगे करेंगे। और इसमें मरीजों को बहुत बहुत बेनिफिट है। दोनों जो केस किए हैं मैंने, पेशेंट सारे बड़े खुश होके गए हैं और बाकी जो मैंने एंजियोग्राफी भी की है, लोग बड़े खुश हैं।
ये थे डॉक्टर सुनील जो बता रहे थे, बड़ी अहम जानकारी दी है कि हार्ट अटैक जब भी हो तो प्राइमरी उसको क्या करना चाहिए। तो ये इंटरव्यू आपके लिए बड़ा सुखद जो है साबित हो सकता है। तो इस इंटरव्यू को शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि और भी जितने लोग हैं उनको थोड़ा सा लाभ मिल सके। वायस ऑफ पानीपत के प्रदीप पंचाल के साथ कुलवन्त सिंह।
Add colors to your learning. Life will be shining. You'll have a better future and you'll be smiling. By Sanskriti School, a better place, a better world. By Sanskriti School, सपनों से बेहतर कल। By Sanskriti School, add colors to your learning. By Sanskriti School, your life will be shining.
Prayag International School Panipat provides a conducive learning environment, transforming pedagogical practices where learning takes place beyond the classroom, fostering values and acquiring life skills, opening a gateway to a bright future. Admissions are open from class pre-nursery to 10th and attractive scholarships are being offered on merit basis. Scholarship test is held on 17 March 2019 at 11 am. For further details, please contact Prayag International School.